गाइज ऑलराइट, सो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप b612 app के अंदर अपनी फोटो को कैसे एडिट कर सकते हो। मैंने b612 के ऊपर ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको अच्छे तरीके से बताया है कि b612 के अंदर आप अपनी फोटो को कैसे एडिट करोगे। लेकिन गाइज बहुत दिनों से मैं इसके ऊपर वीडियो नहीं बना रहा था और b612 app काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड भी हो गया है, जिसके अंदर और भी नए नए फीचर्स भी आ चुके हैं जिसके अंदर आप अपनी फोटो को एडिट कर पाओगे। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि आप b612 app के अंदर अपनी फोटो को कैसे एडिट करोगे। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अपने मोबाइल के स्क्रीन पे लेकर आपको चलते हैं। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को करते हैं स्टार्ट। मेरा नाम है आर्या, आप देख रहे हो Aarya Editz.
सो गाइस, जैसा कि अभी आप लोग देख पा रहे हो कि हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हैं। बहुत सिंपल है। सबसे पहले आप b612 app को डाउनलोड करेंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस ये रहा मेरे पास b612 app, मैं इसको सिंपली ओपन कर लेता हूँ। ओपन कर लेने के बाद कुछ इस टाइप से आपका इसमें इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ से आप इजीली अपनी फ़ोटो को ऐड कर पाओगे, ठीक है। तो हम इसके अंदर क्लिक कर देते हैं। एंड गाइस सबसे पहले ऑटो कट, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे पेंट है, बॉडी है एंड उसके बाद थर्ड नंबर पे आपको मिल जाएगा ऑटो कट, ठीक है। तो ये कट आउट, ये पहले ऑटो कट के नाम से आता था लेकिन अब इसका कट आउट नाम है, ठीक है। तो आप कट आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको कुछ गाइड करेगा कि किस तरीके से आपको बैकग्राउंड को ईजिली रिमूव करना है एंड इसके अंदर एडिट करना है, ठीक है। तो यहाँ एक ट्राई now का ऑप्शन आपको मिलेगा नीचे, इस पर आपको क्लिक करना है एंड अपनी फ़ोटो को ऐड कर लेना है जिस भी फोटो को आप एडिट करना चाहते हो। फॉर एग्जांपल गाइज हम यहाँ से फोटो को ऐड कर लेते हैं जिसे हमको एडिट करना है, ठीक है। तो गाइज अगर हमें इस फोटो को एडिट करना है तो हम सिंपली इस फोटो को ऐड कर लेंगे। तो फोटो को ऐड करने के बाद कुछ इस तरीके से प्रोसेसिंग होगा और ये देख पा रहे हो कि रेड रेड कलर का ये एरिया जो है ऑटोमेटिक से सिलेक्ट कर लेगा, ठीक है। एंड अगर आपको लगता है कि इस भी पार्ट को हमें जो है सिलेक्ट करना चाहिए इसको, तो यहाँ पे एक ब्रश का ऑप्शन आपको मिलेगा, इस ब्रश वाले ऑप्शन से आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि हमें ये भी हम अपने बैकग्राउंड में चाहते हैं कि जो दूसरा बैकग्राउंड लगाएं उसमें भी रखें। एंड यहाँ से आपको एक इरेजर का टूल मिलेगा, इरेजर वाले टूल की हेल्प से आप यहाँ से अगर आपका कोई पार्ट ज़्यादा मतलब यहाँ पे सिलेक्ट हो जाए तो आप ईजिली यहाँ से इरेज भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस हमने पार्ट को इरेज भी कर दिया एंड सेलेक्ट भी कर लिया जितना हमको करना था ब्रश की हेल्प से, ठीक है। तो इतना हो जाने के बाद यहाँ पे आपको एक राइट मार्क का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आप लोग देख पा रहे होगा इसकी इस फोटो का बैकग्राउंड जो है पूरा रिमूव हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ बैकग्राउंड्स भी आपको मिल जाते हैं जो कि आप ऐड कर सकते हो, अदरवाइज आप यहाँ से अपना मैनुअली बैकग्राउंड ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ से एक बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल जाएगा जो प्लस का आइकॉन है, इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से गाइज हम इस बैकग्राउंड को ऐड कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपको ये बैकग्राउंड चाहिए तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेने के बाद अपनी फ़ोटो पे क्लिक करोगे आप एंड यहाँ से इसको बैकग्राउंड में अच्छे तरीके से एडजस्ट करके मतलब सेट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं, लाइक इतना जो है यहाँ पे सही लग रहा है। तो आप अपने हिसाब से इसको सेट कर लेंगे कि आपको कितना भी चाहिए, मतलब कि बैकग्राउंड को अपने फ़ोटो में आपको सेट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कि फ़ोटो से बैकग्राउंड बिल्कुल ही अभी मैच नहीं हो रहा है, तो मैच भी कराना हम आप लोगों को सिखा रहे हैं। सबसे पहले आपको यहाँ से सेव कर लेना है, ठीक है।
सेव वाले बटन पे क्लिक करके आप फोटो को सेव कर लेंगे। अभी कुछ भी मतलब अच्छा एक इफेक्ट नहीं लग रहा है, अभी सिर्फ बैकग्राउंड चेंज हुआ है। तो बैकग्राउंड चेंज करने के बाद अब आपको बैक आ जाना है, ठीक है। तो बैक आ जाने के बाद गाइज इसी फोटो को अब हम दोबारा से ऐड करेंगे इस पर, ठीक है। ऐड कर लेने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे। सबसे पहले जाना होगा गाइज आपको एडजस्ट वाले टूल के अंदर, ठीक है। तो ये एडजस्ट का टूल है, हम इसके अंदर चलते हैं। एडजस्ट के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे टूल मिल जाएंगे जो कि हमारे काम का है। सबसे पहले हम यहाँ से क्लिक करेंगे लक्स पे, ठीक है। तो लक्स पे हम क्लिक करते हैं एंड इसके अंदर क्लिक करने के बाद इसकी अमाउंट को लगभग हम यहाँ पे इतना ही रखेंगे, लगभग इसको 14 टू 15 आपको इतना ही रखना है। तो इतना हो जाने के बाद अब आपको ब्राइटनेस को देख लेना, अगर आपकी फ़ोटो में कम हो तो थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेना। फिलहाल मैं यहाँ से इसको 10 के अराउंड रख लेता हूँ। तो यहाँ पे बैकग्राउंड में इतना जो है सही लग रहा है। एंड उसके बाद कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा जो है हम यहाँ पे कम कर लेंगे। तो कॉन्ट्रास्ट को हम यहाँ से माइनस सिक्स कर लेते हैं एंड सेचुरेशन को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे। शार्पन को भी थोड़ा सा जो बढ़ा लेते हैं एंड यहाँ से हाईलाइट्स को थोड़ा सा जो है हम कम करेंगे एंड शैडोज को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, लगभग इतना। इतना हो जाने के बाद गाइज अब आपको विग्नेट सबसे लास्ट में मिलेगा, इसे भी थोड़ा सा जो है इंक्रीज़ करेंगे लगभग फोर फाइव के अराउंड। एंड इतना हो जाने के बाद गाइज अब आपको एच एस एल वाले ऑप्शन के अंदर चलना है। ये रहा एच एस एल। इसके अंदर आने के बाद गाइज आपको ये सेकंड वाला जो है कलर सेलेक्ट करना है, जो कि आपके फेस का कलर होता है ऑरेंज कलर। तो ये थोड़ा सा येलो टाइप का है, तो सिंपली आपको सेचुरेशन को थोड़ा सा कम कर लेना है। देखो गाइज अगर इसका सेचुरेशन हम बढ़ाएंगे तो ये फेस पे कुछ इस टाइप का जो है इफेक्ट आ जाएगा, जो कि काफ़ी बेकार लग रहा है। तो इसके सेचुरेशन को गाइज थोड़ा सा जो है हम कम करेंगे एंड सेचुरेशन कम करने के बाद लुमिनेंस को थोड़ा सा जो है इंक्रीज़ कर देंगे, मतलब पूरा भी सेचुरेशन कम नहीं करेंगे, थोड़ा रियल लगना चाहिए। इतना हो जाने के बाद रेड वाले कलर का सेचुरेशन थोड़ा सा जो है इंक्रीज़ करेंगे एंड साथ ही साथ लुमिनेंस भी बढ़ा देंगे। तो रेड का सेचुरेशन लगभग इतना रखते हैं एंड यहाँ से डन कर लेना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको एक स्प्लिट टोन का ऑप्शन मिलता है। तो सबसे पहले हम कर्व का यूज़ करेंगे, बाद में स्प्लिट टोन का यूज़ करेंगे, ठीक है। कर्व पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से आपको ये वाला कलर जो है सिलेक्ट कर लेना है, जो ब्लू कलर है, ठीक है। तो जैसा आपके बैकग्राउंड होगी उस हिसाब से आप सिलेक्ट कर लेंगे एंड यहाँ से बैकग्राउंड को मैच कराने में ये दो टूल काम आते हैं। तो सबसे पहले नीचे से आपको इस तरीके से सिलेक्ट करना है एंड आपको थोड़ा सा जो है ऊपर की ओर इसको कर देना है, लगभग इतना। एंड वैसे ही ऊपर से भी सिलेक्ट करना है और उसको भी ऊपर की ओर कर देना है, ठीक है। तो इतना कर्व का यूज़ करके यहाँ से डन करेंगे। उसके बाद स्प्लिट टोन के अंदर हम चलेंगे एंड इस टूल के अंदर आने के बाद गाइज यहाँ पे आपको भी यही वाला कलर सेलेक्ट करना है जो आपके बैकग्राउंड में हो। लाइक ये वाला कलर है तो इसकी इसको हम सेलेक्ट करेंगे एंड इसकी अमाउंट को जो है गाइज हम कम कर देंगे। तो लगभग यहाँ पे फाइव फोर यहाँ पे सही लग रहा है, ठीक है। तो हम इसको फोर करके यहाँ से डन कर देते हैं, ओके। इतना हो जाने के बाद गाइज यहाँ से आपको एडजस्ट वाला काम खत्म होता है, यानी कि आपकी फ़ोटो में लाइट की एडजस्टमेंट फुल्ली कंप्लीट हो चुकी है एंड कलर की भी। तो अब आप लोग देख पा रहे हो बिफोर एंड आफ्टर में काफ़ी ज़्यादा फर्क आ गया है एंड हमारी फ़ोटो काफ़ी मस्त यहाँ पे एडिट हो गई है, ठीक है।
तो गाइज इतना एडिट हो जाने के बाद यहाँ से आप अगर आपको इस फोटो को अपलोड करना हो लाइक Instagram पे, तो इसको वन इस टू वन के रेशियो में यहाँ से आप सेट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप बॉर्डर आप लोग देख पा रहे हो कि अप्लाई हो रहा है, तो आपको जिस भी कलर का बॉर्डर चाहिए आप यहाँ से ईजिली अप्लाई कर सकते हो। बॉर्डर अप्लाई करने के बाद इसे आप इंस्टा पे या फिर कहीं अपलोड करोगे तो आपकी फ़ोटो कट नहीं होगी, फुल्ली अपलोड हो जाएगी, ठीक है। लाइक हम यहाँ से इसको इतना सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से इतना हो जाने के बाद इसको डन करेंगे गाइज। तो यहाँ पे गाइज हमारी फ़ोटो एडिटिंग इजीली कंप्लीट हो चुकी है। एंड अब इस फोटो को गाइज यहाँ से हम ऊपर सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेव कर सकते हैं। यहाँ सेव वाले बटन पे हम कर देते हैं क्लिक एंड इस पर क्लिक करने के बाद गाइज हमारी फ़ोटो सेव हो गई है। तो गाइज अगर आप इस फोटो का चाहते हो कि कुछ स्लाइड शो टाइप का, लाइक अगर आप इसको स्टोरी वे स्टोरी में लगाना चाहो इंस्टा का या फिर व्हाट्सएप स्टेटस ऐसा कुछ भी, तो यहाँ पे आपको एक स्टूडियो का ऑप्शन मिलेगा। तो कटआउट के आउट मतलब कटआउट जो है उसके बाद में आपको स्टूडियो ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद ये कुछ इस तरीके का प्रोसेसिंग होगा, यानी कि इसके अंदर आपको बहुत सारे बने बनाए टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, तो वो सारे आप ऐड कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको बता रहा हूँ कैसे करना है। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो स्टूडियो के अंदर आपको बहुत सारे यहाँ पे टेम्पलेट्स मिल जाते हैं जो कि आप अपनी फ़ोटो पे इजीली ऐड कर पाओगे। तो यहाँ पे और भी आपको बहुत सारे कैटेगरी यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे वीडियो अगर आपको बनाना है अपनी फ़ोटो का तो वो भी बना सकते हो। लाइक यहाँ पे अपनी फ़ोटो का स्लाइड शो बना सकते हो या फिर अपनी फ़ोटो को कुछ इस टाइप का बना सकते हो और फनी मूड, ऐसा बहुत सारा आपको कैटेगरी मिल जाएगा। फिलहाल मैं आपको एक यूज़ करके दिखा रहा हूँ कि आप किस तरीके से अपनी फ़ोटो पर अप्लाई करोगे, ठीक है। एंड के जैसे कि अभी आप लोग देख पा रहे हो कि हम वीडियो वाले कैटेगरी में आ चुके हैं। यहाँ पे भी बहुत सारे आपको टेम्पलेट्स मिल जाएंगे। लाइक हम इस टेम्पलेट्स का यूज़ करते हैं यहाँ पे। एंड यहाँ पे आपको ट्राई के एक ऑप्शन मिलेगा, ट्राई पे आपको क्लिक करना है। ट्राई पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको बोलेगा ऐड करने के लिए अपनी फ़ोटो या वीडियो को। तो लाइक हमने इस फोटो को एडिट किया है तो हम इसी फोटो को यहाँ से ऐड कर लेंगे। ऐड करके यहाँ से आपको एक नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ से हम नेक्स्ट पे करते हैं क्लिक। इस पे क्लिक करने के बाद ये कुछ प्रोसेसिंग होगा एंड प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद अब आप लोग देख पा रहे हो कि ईजिली आपकी यहाँ पे फोटो की जो है यहाँ पे टेम्पलेट्स ऑटोमेटिक्स लग गए हैं एंड कुछ इस टाइप का आपका स्टोरी टाइप का वीडियो बन गया है जो कि आपका बिल्कुल भी समय नहीं लगा एंड एट सेकेंड का वीडियो आपका ईजिली बन गया है। तो यहाँ से हम इस वीडियो को भी सेव कर लेते हैं, बहुत सिंपल है। I hope guys ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर ऑन कर लीजिए। तो गाइस फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, take care, bye bye.